हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to the lazy Mom's Kitchen. तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही फेमस street food जिसका नाम है franki. जी हाँ दोस्तों, franki बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है, बच्चों क्या बड़ों को भी बहुत पसंद आती है और I am sure आपको भी ये डिश ट्राई करने का मन तो ज़रूर किया होगा।
तो चलिए देखते हैं इस street food को हम आसानी से घर में कैसे बना सकते हैं।
तो सबसे पहले हमें चाहिए होंगे पाँच आलू, जिसे हमने नमक डालकर प्रेशर कुकर में बॉईल कर लिया था और पील कर दिया है और इसके बाद में हमने इसे अच्छी तरह से मैश कर लिया है। अब यहाँ पर हमने कुछ सूखे मसाले डाले हैं। तो सबसे पहले हमने इसमें डाला है एक टीस्पून आमचूर पाउडर, टू एंड हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी,
एक टीस्पून रेड चिली पाउडर और हाफ टी स्पून चाट मसाला, नमक स्वाद अनुसार। इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से हम मिला लेंगे और इसे साइड में रख देंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने मैदे का आटा लिया है, जिसे मैंने नमक और थोड़ा सा खाने का सोडा जो होता है उसे डालकर गूंद लिया है। उसके बाद में हमें यहाँ पर लगेगा एक अंडा, इसका यूज़ मैं आपको बाद में बताऊँगी। तो सबसे पहले हमें करना क्या है, यहाँ पर एक बॉल बना लेना है आटे का और उसके बाद में इसे अच्छी तरह से आटे में डस्ट करके इसकी रोटी बना लेनी है। बहुत ही सिंपल सी टेक्निक है दोस्तों, जिस तरह से आप गेहूं की रोटियां बनाते हैं हमें उसी तरह से मैदे की भी रोटियां बनानी है। देखिए यहाँ पर हमारी रोटी एकदम गोल बनकर तैयार है। अभी हम इसे सेक लेंगे। एक नॉनस्टिक पैन लेंगे, उसके ऊपर हमने थोड़ा सा ऑयल लगा लिया है और उसके बाद में हम अपनी रोटी को इसके ऊपर डाल लेंगे। जैसे ही हमें छोटे-छोटे बबल्स दिखाई देने लगेंगे हम इसे फ्लिप कर लेंगे। देखिए इस तरह से। अब हम इसे फ्लिप कर लेंगे और दूसरी साइड से पका लेंगे। अब हम इसे तभी फ्लिप करेंगे जब ये नीचे से पूरी तरह से पक चुकी होगी। आप देख सकते हैं हल्के हल्के बबल्स आ रहे हैं। तो थोड़ा सा रोटी को उठाकर देख लीजिए, अगर ये नीचे से अच्छी तरह से सिक चुकी है तो इसे आप फ्लिप कर लीजिए और टर्न करके इसे अच्छी तरह से दबा दबा कर सेक लीजिए और पूरी तरह से इसे तैयार कर लीजिए। तो हमारी रोटी यहाँ पर अच्छी तरह से सिक चुकी है, जैसे कि आप देख सकते हैं ये पूरी तरह से रेडी है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे। और यहाँ पर मैंने उसी पैन को फिर से ऑयल किया है दोस्तों, उसमें थोड़ा सा ऑयल डाला है और जो अंडा मैंने आपको दिखाया था उसमें थोड़ा सा नमक डालकर इसका ऑमलेट बना लेना है इस तरह से। और इस ऑमलेट को भी पूरी तरह से रेडी करके एक साइड में रख देना है। अब चलिए इसकी असेंबलिंग करते हैं। तो यहाँ पर जो रोटी मैंने तैयार की थी उसे लिया है, उसके ऊपर उस ऑमलेट को रख दिया है। उसके बाद में हम इसके ऊपर रखेंगे चीज़ स्लाइसेस। तो यहाँ पर मैंने एक चीज़ के स्लाइस को मिडल से कट करके इस तरह से रख दिया है। इसके ऊपर मैंने रखी है थोड़े से अनियन रिंग्स और थोड़ा सा केचप। फिर उसके बाद में हम इसके ऊपर डालेंगे जो आलू की स्टफिंग जो हमने ऑलरेडी रेडी करके रखी थी।
इसके ऊपर डालेंगे थोड़े से चिली फ्लेक्स अगर आपको तीखा पसंद हो तो। और अब मैं आपको बताऊंगी कि इसे फोल्ड कैसे किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, बहुत से लोगों को ये कॉम्प्लिकेटेड लगता है, पर बिल्कुल भी कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस नहीं है। देखिए इस तरह से आपको रोटी का जो निचला हिस्सा है ऊपर फोल्ड करना है, उसके बाद में राइट साइड से इसे ओवरलैप कर देना है और फिर लेफ़्ट साइड से इसे ओवरलैप करना है। बस इतना ही है दोस्तों। और उसके बाद में अगर आपके पास एक बटर पेपर हो तो बहुत ही बढ़िया बात है, आप इसे एक स्ट्रीट स्टाइल शॉप का टच दे सकते हैं। इस तरह से इसे रखना है, जिस तरह से मैंने एक स्क्वायर कट किया है। और फिर जो ये ट्रायंगुलर पार्ट है इसको यहाँ पे रखना है। उसके बाद में वही लेफ़्ट साइड से इसे ओवरलैप कीजिए और फिर राइट साइड से इसे ओवरलैप कीजिए इस तरह से। और फिर जो ऊपर का पेपर है उसे आप नीचे की तरफ ढकेल दीजिए, या अगर आप tiffin में रैप करके देना चाहते हैं तो इसे पूरी तरह से आप बंद करके दे सकते हैं। तो चलिए हमारा franki बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो कमेंट्स में मुझे ज़रूर बताइए। और अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब का बटन दबाइए, क्योंकि मेरी कोशिश हमेशा यही रहती है कि मैं आपको हमेशा कुछ ना कुछ यूनिक बताती रहूँ। तो फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। टिल then अल्लाह हाफिज़।